आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप hipi एप्लीकेशन यूज करते हैं तो hipi पर अपनी वीडियो को अपलोड किस तरीके से करना है, अपनी वीडियो को डिलीट किस तरीके से करना है, अपनी वीडियो को सेव किस तरीके से करना है। इसी के साथ में हम बात करेंगे अगर हमें अकाउंट को डिलीट करना है तब हम अपना अकाउंट किस तरीके से डिलीट करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें। ऐसा कंटेंट आपको पूरे यूट्यूब पर कहीं पर भी नहीं मिलता है, क्योंकि जो भी हम वीडियो में बताते हैं वो एकदम रियल होता है और आप उस ट्रिक का यूज करके उसका बेनिफिट ले सकते हैं। ये सारा काम मैं आपको मोबाइल पर करके दिखाने वाला हूं और इस मोबाइल की स्क्रीन आपको बराबर में शो हो रही है। तो मैंने hipi एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लिया है और मैंने इसमें एक अकाउंट भी क्रेडिट कर लिया है, ठीक है, ताकि मैं आपको समझा सकूं। इसी के साथ में अगर आप अपनी वीडियो को अपलोड करते हैं तो आपको यहाँ पर क्रेडिट का जो प्लस का आइकन देखने को मिल रहा है, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। आप यहाँ से कोई भी वीडियो को रिकॉर्ड करके इस तरीके से, और आप जैसे कि मैं यहाँ पर वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ठीक है, तो वीडियो को आप पूरा देखें तभी आप अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। इसे हमने यहाँ पर सेव कर दिया और रोक दिया। उसके बाद में आप साउंड वगैरह यहाँ से लगा ही सकते हैं और आप यहाँ पर स्पीड को भी यानी कि स्लो और हाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर ब्यूटी का ऑप्शन मिलता है, इसका भी आप यूज कर सकते हैं, फिल्टर यूज कर सकते हैं और बैक यानी कि फ्रंट आप कैमरा का भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। मैं आपको यहाँ पर ये करके नहीं दिखाने वाला हूँ क्योंकि मैंने इस पर पहले ही वीडियो बना रखी है कि आप किस तरीके से इसे कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसे यहाँ से इस तरीके से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। उसके बाद में हम इस आइकन पर सिंपली क्लिक करेंगे। इसके बाद में नेक्स्ट पर आप सिंपली क्लिक करेंगे, हंड्रेड परसेंट हो जाती है। आप यहाँ पर कोई भी अपना टाइटल दे देंगे, ठीक है, जो भी आप टाइटल देना चाहें हैशटैग लगा के वो दे सकते हैं। उसके बाद में आप वीडियो की लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे, जैसे कि HINDI है या फिर इंग्लिश है या फिर आपकी भोजपुरी है, ठीक है। और इसी के साथ में जो भी आपकी लैंग्वेज है वो आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद में आप वीडियो को पब्लिक रखना चाहते हैं या प्राइवेट रखना चाहते हैं वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। जैसे कि अपने फ्रेंड के पास भेजना चाहते हैं, जो आप अपनी यहाँ पर अगर आप सिलेक्ट करते हैं फ्रेंड वाले ऑप्शन पर, तो जहाँ जो भी आपके फ्रेंड्स होंगे उन्हीं के पास वो वीडियो जाएगी। और आप यहाँ पर कमेंट्स वगैरह भी, लाइक्स वगैरह भी यानी कि इनेबल कर सकते हैं, ठीक है। और आप चाहते हैं जो आपकी वीडियो है वो ड्राइव में भी सेव हो जाए तो आप इस परमिशंस को ऑन रख सकते हैं। और आप चाहते हैं आपकी वीडियो के साथ में कोई भी कॉपी करके वीडियो को बना सके तो आप इस परमिशंस को भी ऑन कर देंगे। इस एप्लीकेशन के अंदर यही एक सबसे ज़्यादा बेनिफिट है कि आप इन सारी चीज़ों को खुद से कस्टमाइज कर सकते हैं। इसी के साथ में आप यहाँ पर पोस्ट का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आप पोस्ट पे सिंपली क्लिक कर देंगे तो जो आपकी वीडियो है वो यहाँ पर अपलोड होना शुरू हो जाएगी। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं वीडियो अपलोडिंग, ठीक है। अब इसी के साथ में अगर आपको कोई भी वीडियो पसंद आ जाती है तो उस वीडियो को आप किस तरीके से सेव करेंगे, नंबर टू पॉइंट। तो आप यहाँ पर वीडियो को ऐसे देख रहे हैं और मान लेते हैं ये वीडियो हमें पसंद आ गई है, ठीक है। हम शेयर के ऑप्शन पर सिंपली क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पर मिल रहा है जैसे कि वीडियो सेव, ठीक है। तो आप यहाँ पर वीडियो को सेव कर सकते हैं। इसी के साथ में अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आती है या फिर आपके हिसाब से वो वीडियो गलत है, ठीक है, किसी भी व्यक्ति ने वो वीडियो गलत बना रखी है, तो आप उस पर रिपोर्ट करना चाहें तो आप यहाँ पर रिपोर्ट भी कर सकते हैं। रिपोर्ट तभी करें उस वीडियो में जिस चीज़ से रिलेटेड आप रिपोर्ट कर रहे हैं वो चीज़ होना चाहिए, वरना आपका जो अकाउंट है वो भी यहाँ पर परमानेंटली लॉक कर दिया जा सकता है, ठीक है, यानी कि डिसेबल भी हो सकता है। इसी के साथ में अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आ रही है, यानी कि रिपोर्ट करने का जो मैटर है वो थोड़ा अलग होता है, और आपको वीडियो पसंद नहीं आ रही यानी कि नॉट इंटरेस्टेड, यानी कि मुझे ये वीडियो पसंद नहीं है, तो आप यहाँ पर नॉट इंटरेस्टेड पे सिंपली क्लिक करके आप यहाँ पर सिंपली क्लिक करेंगे, उससे रिलेटेड आपको वीडियो नहीं शो होंगी, ठीक है। इसका मतलब यह है अगर आप डुप्लीकेट कोई भी वीडियो बनाना चाहते हैं, जैसे कि ये वीडियो है, तो आप यहाँ पर अपनी एक डुप्लीकेट भी वीडियो बना सकते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा एक साइड में किसी दूसरे की वीडियो होती है, एक साइड में आपकी वीडियो होती है, तो वहाँ पर आप कुछ भी बोलकर वीडियो बना सकते हैं। इसी के साथ में हमने ये भी जान लिया कि वीडियो को किस तरीके से सेव करना है, वीडियो को अपलोड किस तरीके से करना है। <coughs> अब जानेंगे अगर हम वीडियो अपलोड कर देते हैं और हमें वीडियो को डिलीट करना होता है तब हम किस तरीके से करेंगे। तो आपको क्या करना है, अपनी प्रोफाइल पर जाएंगे और जैसे कि मैंने एक वीडियो यहाँ पर अपनी अपलोड कर रखी है, ठीक है, मेरी दूसरी भी वीडियो यहाँ पर आ गई जो कि मैंने अभी अपलोड की है, आपको दिखाया है। इसी के साथ में तो हम अपनी वीडियो पर सिंपली क्लिक करेंगे। जैसे कि चलिए मैं आपको ये वाली वीडियो है, अब आप यहाँ पर अपनी वीडियो के लाइक्स कमेंट्स भी देख सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ में अगर आप शेयर करते हैं तो शेयर करने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है वीडियो सेव का और नॉट इंटरेस्टेड या फिर डुप्लीकेट या फिर आप यहाँ पर डिलीट भी कर सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। तो दोस्तों कुछ लोगों ने कहा था कि वीडियो को डिलीट नहीं कर सकते हैं हम, ठीक है, और कुछ लोगों ने यूट्यूब पर वीडियो भी बना रखी है पर उन्हें यही पता नहीं है कि आखिर इस एप्लीकेशन के अंदर कहाँ से वीडियो को डिलीट करना है, ठीक है। उन्होंने बस उल्टी सीधी वीडियो बनाई और बस यूट्यूब पर अपलोड कर दी, ठीक है। साथ में अगर आप ये वाली भी वीडियो यानी कि डिलीट करना चाहें तो बस शेयर के ऑप्शन पर सिंपली क्लिक करना है, डिलीट का ऑप्शन मिल जाएगा और आप यहाँ से यस पे डिलीट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पर सारी वीडियोज़ को सबसे पहली बात तो डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, आप यहाँ पर फॉलो भी देख सकते हैं और आपके फॉलोअर्स कितने हैं ये भी सारी चीज़ें देख सकते हैं। इसी के साथ में अब बात आ जाती है हम अकाउंट को डिलीट किस तरीके से करें, ये बहुत बड़ी बात आ जाती है। तो मैं सबसे पहले बता दूं, देखो इसमें मैंने जो इसकी कम्युनिटी गाइडलाइंस पढ़ी हैं और उसमें जो बताया गया है मैं उसी के अनुसार आपको बता रहा हूँ। इस तो जो डिलीट करने का ऑप्शन है वो इसके अंदर अभी नहीं दिया गया है। इसके लिए आप एक काम कर सकते हैं जो कि बहुत ही अच्छा सा काम है, तो इससे आपके जो प्रोफाइल है वो कोई भी नहीं देख पाएगा, ठीक है, यानी कि लाइक फॉलो कुछ भी नहीं कर पाएगा। आपको प्राइवेसी पे जाना है, सबको नो नो कर दीजिएगा, ठीक है। तो इससे मतलब है जैसे कि लाइक, आपकी वीडियो को कोई लाइक ही नहीं कर पाएगा, ठीक है, तो उससे कोई बेनिफिट ही नहीं होगा। जब कोई व्यक्ति कुछ कर ही नहीं पाएगा, जैसे कि वीडियो, तो वीडियो वाले पे इस तरीके से, ठीक है, आपको नो वन, ठीक है, इस पर आप सिंपली क्लिक कर दीजिएगा। अब ये आपका सब नो नो हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप कर देंगे तो इससे ये बेनिफिट है कि आपकी वीडियो पर कोई लाइक करेगा, पहली बात तो आप वीडियो डिलीट कर सकते हैं, मैंने आपको बताया। तो इस तरीके से आप एक हिपी एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं, वीडियो को डिलीट कर सकते हैं, वीडियो को सेव कर सकते हैं, वीडियो को अपलोड कर सकते हैं। आज की वीडियोस में हमने ये जाना। अगर दोस्तों वीडियो आपको जरा सी भी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, और इस वीडियो से आपको कुछ नया सीखने को मिला है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और आपकी कोई राय है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।